out of. इसका प्रयोग दो तरह की सिचुएशंस में होता है। देखिए, पहला है बाहर निकलना या जगह को छोड़ना, टू गो out और टू लीव अ प्लेस, और दूसरा है इतनी संख्या में से, out of सर्टेन नंबर्स। इन दोनों बातों को आप उदाहरण के माध्यम से बेहतर समझ पाएंगे। आइए सबसे पहले देखें, एग्जाम्पल है, मैं अपने घर से बाहर निकल रहा हूं। I am getting out of my home. घर से बाहर, out of my home. वह दिल्ली से बाहर जा चुका है। He has gone out of Delhi. Delhi से बाहर, out of दिल्ली। तो किसी से बाहर निकल जाना या बाहर चले जाना। राहुल के 100 में से 90 नंबर आए। 100 में से 90। मैंने आपको दूसरा सिचुएशन बताई, out of सर्टेन नंबर, तो 100 में से 90। Rahul scored 90 out of 100। इसी तरह के एग्जाम्पल और देखिए, यहां से बाहर निकलो, गेट out of here. वहां 8 में से केवल एक ही विद्यार्थी है। 8 में से केवल एक। There is only one student out of 8। 10 में से 3 के पास मोबाइल थे। 3 out of 10 had mobiles.